Hello Fujoshis, welcome back to my channel Fujoshi World. आज के लिए नई Thai ड्रामा Dangerousromance का एपिसोड वन लेकर आई हूँ। So without further ado let's get into the video. ये कहानी है दो लड़कों की जिनकी ज़िंदगी एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। शाइलोम जिसे अपनी छोटी छोटी ज़रूरतों को भी पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है, वहीं दूसरी तरफ कंगहन जिसके पास पानी की तरह पैसे हैं। कर्जे को भरने के लिए शाइलोम कई सारे पार्ट टाइम जॉब्स करता है और स्कूल में अपनी scholarship बनाए रखने के लिए दिल जान से पढ़ाई में मन लगाता है। वहीं कांगहन को पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं है, उसे स्कूल सिर्फ मस्ती करने की जगह लगती है। इसलिए तो शाइलोम हमसे सवाल करता है कि क्या दुनिया में सभी लोग एक समान होते हैं। कहानी की शुरुआत में हम कंगन को शाइलोम के शर्ट के बटन्स खोलते हुए देखते हैं। ऐसा क्यों होता है ये जानने के लिए हमें तीन दिन पहले चलना होगा। हमेशा की तरह शाइलोम दुकान में गाड़ियां धोने का काम कर रहा होता है। काम खत्म होने के बाद शाइलोम कस्टमर से पैसे मांगता है, पर कस्टमर पैसे देने में आनाकानी करने लगता है क्योंकि उसे लगता है कि शाइलोम उसको ज़्यादा ही पैसे मांग रहा है। इसलिए शाइलोम कस्टमर को अपने दुकान में यूज होने वाले सामान की कीमत और बिजली का बिल बताने लगता है ताकि उसे पता चल जाए कि वो इतने पैसे क्यों मांग रहा है। शाइलोम की बातों से कंफ्यूज होकर कस्टमर उसे पैसे दे देता है। कस्टमर के जाते ही गैराज का मैनेजर शाइलोम को उसके इस महीने की सैलरी देता है। शाइलोम अपने फ़ोन में इस महीने के खर्चे का पूरा हिसाब चेक करने लगता है और देखता है कि कुछ ही दिनों में उसे अपने कर्जे भी भरने हैं। उसके बाद वो अपने घर आता है जहां उसका बड़ा भाई शाइफा अपने नए जूते ट्राई कर रहा होता है। उनकी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं होती है कि शाइफा अपने पैसों से जूते ले सके, इसलिए शाइलोम को अंदाज़ा हो जाता है कि ज़रूर शाइफा ने अपने पुराने पेशेंट को बेवकूफ़ बनाकर उनसे जूते खरीदवाए हैं। उसे डर होता है कि अगर शाइफा ऐसा ही करता रहा तो लोग साइफा को काम के लिए हायर करना बंद कर देंगे। शाइफा शाइलोम को समझाता है कि अगर वो लोगों को पढ़ा पढ़ा कर पैसे कमाएगा तो कभी भी अपने कर्जे को भर नहीं पाएगा। पिछले महीने वो लोग कर्जा नहीं भरने से चुकते चुकते रह गए थे। शाइलोम इन्हीं कर्जों को तो भरने के लिए बहुत सारे पार्ट टाइम जॉब्स कर रहे हैं। उसके बाद वो लोग खाने बैठते हैं। शाइफा को अपने पेशेंट के घर से कुछ चावल मिले थे, वो लोग उसी को ऑमलेट के साथ खाते हैं। साइफा शाइलोम को इस वक्त काम के बजाय पढ़ाई पर ध्यान देने की सलाह देता है ताकि वो ग्रेजुएशन करने के बाद कोई अच्छी सी जॉब कर सके। उसका सपना जो है कि वो शाइलोम के पैसों पर ऐश करे। ये सुनकर शाइलोम स्माइल करता है। अगले दिन स्कूल में शाइलोम अपने दोस्त ऑटो से मिलता है जो शाइलोम की ही तरह scholarship स्टूडेंट है और जिसे शाइलोम ट्यूशन भी देते हैं। उसकी कंडीशन भी शाइलोम की तरह ही होती है। ऑटो खुशी खुशी शाइलोम को अपने फेवरेट गर्ल ग्रुप का वीआईपी कॉन्सर्ट टिकट दिखाता है।
ऑटो का सपना होता है कि वो अपने बायस नॉनी का ग्रुप छोड़ने से पहले आखिरी बार उसका कॉन्सर्ट देखे। साइलोम को डर होता है कि अगर ऑटो की माँ को पता चल जाएगा कि ऑटो ने इतनी महंगी टिकट ली है तो वो उसे ज़रूर डांटेगी क्योंकि उसने ऑटो को रोका क्यों नहीं। ऑटो साइलोम को इस बारे में उसकी माँ को बताने के लिए मना करता है और बदले में उसके लिए कुछ खाने के लिए खरीदने को बोलता है। उसके बाद वो लोग अपने अगले दोस्त गाय से मिलने जाते हैं जो कैंटीन में कब से उन्हीं का वेट कर रहा है। तीनों ड्रिंक लेने के लिए लाइन में खड़े रहते कि तभी कंग अपने दोस्त नावा और मैक्स के साथ लाइन को तोड़कर ड्रिंक लेने आ जाते हैं। ये देखकर गाय को बहुत गुस्सा आता है, वो उनसे लड़ने जाने ही वाला होता है कि तभी ऑटो उन्हें बताता है कि कंग के पापा बहुत अमीर है, वो इस बार इलेक्शन में एमपी के चुनाव में खड़े हुए हैं। कंग की फैमिली इतनी पावरफुल है कि कोई भी उनसे पंगा नहीं लेना चाहता है। साथ ही साथ कंग के पापा की पहचान स्कूल के डायरेक्टर के साथ भी है। अगर गाय उन्हें छेड़ेगा तो हो सकता है कि उसे अपनी scholarship खोनी पड़ जाए। कंग और उनके दोस्तों को आते देख स्टूडेंट्स डर कर उनके लिए अपने टेबल्स को खाली कर देते हैं। इधर शाइलोम भी अपने दोस्तों के साथ खाने के लिए बैठता है। शाइलोम को सिर्फ चावल और ऑमलेट खाते देख ऑटो को अंदाजा हो जाता है कि इस महीने शाइलोम को पैसे की तंगी चल रही है। ऑटो की माँ ने ऑटो को शाइलोम के खाने पीने का ध्यान रखने के लिए कहा था, इसलिए वो अपनी माँ को कॉल करके शाइलोम के लिए चिकन मंगवाता है जो उसी कैंटीन में काम करती है। ऑटो की माँ वैसे भी उसके बेटे को पढ़ाने के लिए शाइलोम का फेवर उतारना चाह ही रही होती है। वो नहीं चाहती कि ऑटो के कम मार्क्स आने की वजह से वो अपना scholarship खो दे। वो इसके लिए शाइलोम की शुक्रगुजार होती है। उसकी माँ के जाते ही ऑटो को किसी का मैसेज आता है। मैसेज पढ़कर ऑटो का एक्सप्रेशन ही बदल जाता है। वो टीचर से मिलने का बहाना बनाकर वहाँ से चला जाता है। शाइलम और गाय को ये बात बहुत अजीब लगती है कि ऑटो अपना खाना बीच में ही छोड़कर कहीं जा रहा है। वो लोग भी उसके पीछे पीछे जाते हैं और देखते हैं कि कंग और उसके दोस्त ऑटो को बुली कर रहे हैं। दरअसल ऑटो ने उन लोगों का होमवर्क करने के लिए उनसे पैसे लिए थे, पर उनके टीचर्स को पता चल जाता है कि कंग और उसके दोस्तों का होमवर्क कॉपी किया हुआ है, इसलिए वो उन्हें जीरो दे देते हैं। हालांकि टीचर उन्हें एक और मौका दे देते हैं, फिर भी वो लोग ऑटो को पीटते हैं। शाइलम चाह कर भी उन्हें रोक नहीं सकता है, इसलिए वो उनकी वीडियो बना लेता है। कंग को ऑटो के पॉकेट से कॉन्सर्ट टिकट मिलता है। वो लोग गुस्से में उसके टिकट को जलाकर वहां से चले जाते हैं। ऑटो जल्दी से आग बुझाने की कोशिश करता है। शाइलम ये वीडियो अपने क्लास टीचर को दिखा देता है इस उम्मीद से कि कंग और उसके दोस्तों को सजा मिलेगी, पर उल्टा टीचर ये कहकर इस बात को जाने दे देते हैं कि आजकल बच्चे हार्मोन्स की वजह से ये सब करते ही रहते हैं, ये सब वो लोग सिर्फ मजाक में कर रहे हैं। वो स्टूडेंट्स के बीच के झगड़े को सुलझाने के लिए कंग को भी वहाँ बुला लेते हैं और वीडियो के बारे में बता देते हैं। कंग टीचर के सामने गिरगिट की तरह अपना रंग बदल लेता है और अच्छा बच्चा बन जाता है। वो टीचर से माफ़ी मांगता है और कहता है कि वो तो बस मजाक कर रहा था, उसे नहीं पता था कि इससे लोगों को परेशानी हो जाएगी। टीचर वीडियो लेने के लिए शाइलोम पर ही गुस्सा करने लगते हैं और उसे वीडियो इसी वक्त डिलीट करने को कहते हैं, क्योंकि अगर ये वीडियो लोगों तक चली जाएगी तो वो सिचुएशन को गलत समझ लेंगे और उनके स्कूल की बदनामी होगी। ये सुनकर शाइलोम चौंक जाता है, लेकिन जब टीचर उसके ग्रेड्स कम करने की उसे धमकी देते हैं तो शाइलोम को वीडियो डिलीट करना पड़ता है। उसके बाद वो उन दोनों को क्लासमेट होने के नाते हाथ मिलाने के लिए कहते हैं। शाइलोम गुस्से में कंग से हाथ मिलाकर चला जाता है। बाहर आकर कंग शाइलोम से पूछता है कि उसने उसकी शिकायत क्यों की, क्या वो हीरो बनना चाहता है, जिस पर शाइलोम कहता है कि क्या वो उसकी हीरोइन बनना चाहेगा। कंग गुस्से में शाइलोम का कॉलर पकड़ लेता है और कहता है कि उसे scholarship के जो पैसे मिल रहे हैं वो उसके पापा के दिए हुए हैं पैसे हैं। फिर वो शाइलोम पर गुस्सा करने के लिए माफ़ी मांगता है और उसे अकेला छोड़ने के लिए शर्त रखता है कि शाइलोम उसके पैरों पर झुककर माफ़ी मांगे, पर शाइलोम झुकने का नाटक करके कंग के जूतों पर थूक देता है, जिससे कंग को बहुत गुस्सा आ जाता है। उसके बाद शाइलोम टीचर के बुक्स को स्टाफ रूम में ले जाने के बहाने से वहां से निकल लेता है, जबकि कंग गुस्से में उसे जाते हुए देखते रहता है। अगले सीन में गाय और शाइलोम ऑटो के चोट पर दवाई लगा रहे होते हैं। गाय ऑटो को ताना देता है कि उसने उन लोगों को कंग से उलझने के लिए मना किया था, जबकि खुद उसके होमवर्क में मदद कर रहा था। ऑटो बताता है कि उसे कॉन्सर्ट टिकट के लिए पैसे चाहिए थे, उसे नहीं पता था कि बात इतनी बढ़ जाएगी। वो शाइलोम को इन मसले में खींचने के लिए माफ़ी मांगता है। गाय शाइलोम के साथ कंग को पीटने के बारे में सोचता है, पर ऑटो मना कर देता है क्योंकि उनके ऐसा करने से उन्हें स्कूल से निकाल दिया जा सकता है। वो उनका होमवर्क फिर से करके इस मामले को यहीं ख़त्म करने का डिसाइड कर लेता है। दूसरी तरफ हम पीम पा को पेंटिंग करते हुए देखते हैं। पीम इतनी सुंदर होती है कि सभी लड़के उसकी एक नज़र को देखने के लिए क्लास के बाहर भीड़ लगाए हुए रहते हैं। तभी कंग वहां आता है और पीम को खाने चलने के लिए कहता है। पीम खाने के पैसे कंग को देने के लिए बोलती है, जिस पर कंग कहता है कि एक हॉस्पिटल के ओनर की बेटी को उससे खाने के पैसे लेने की क्या ज़रूरत पड़ गई। इस पर पीम भी कहती है कि क्या एक रियल एस्टेट टाइकून के बेटे के पास देने के लिए पैसे नहीं हैं। उनकी नोक-झोंक को देखकर नावा कहता है कि वो लोग पब्लिक में इतना स्वीट बनते हैं, इसलिए तो लोग उन्हें शिप करते हैं, उन्हें तो अब तक कपल बन जाना चाहिए। जिस पर कंग भी मजाक करता है कि पीम को पेंटिंग के अलावा कुछ भी दिखाई नहीं देता है, इस तरह वो अपने फ्यूचर बॉयफ्रेंड को पागल बना देगी। उसके बाद नावा और मैक्स भी उनके साथ लंच पर चलने के लिए कहते हैं, लेकिन कंग उनको पहले शाइलोम का कुछ करने को बोलता है। दूसरी तरफ शाइलोम जब अपने क्लास में जा रहा होता है तभी सभी स्टूडेंट्स उसे अजीब नज़रों से घूर कर देखने लगते हैं। शाइलोम को ये बड़ा अजीब लगता है, तभी कोई ऊपर से उस पर पानी डालता है। इतना ही नहीं, क्लासरूम में जब वो अपनी कुर्सी पर बैठता है तो वो कुर्सी टूटी हुई होती है, जिसकी वजह से वो ज़मीन पर गिर जाता है। किसी ने उसके पेपर और बैग को भी कैंची से फाड़कर साइड में फेंक दिया होता है। उसी वक्त कंग अपने दोस्तों के साथ क्लास में आता है। गाय गुस्से में कंग का कॉलर पकड़ लेता है क्योंकि उसे लगता है कि उसी ने शाइलोम के साथ ये सब किया है। कंग कहता है कि क्या उसके पास कोई सबूत है कि उसने ये किया है। ये सुनकर वो लोग चुप हो जाते हैं। कंग कहता है कि ये जगह एक जंगल की तरह है, अगर वो मजबूत नहीं रहेगा तो यहाँ पर वो टिक नहीं पाएगा। इतना कहकर वो लोग चले जाते हैं। लंच के दौरान शाइलोम जल्दी से अपना पेपर दोबारा लिखने बैठ जाता है क्योंकि कुछ ही देर में उसकी क्लास है।
ऑटो भी उसकी मदद करता है, इसलिए गाय दोनों को अपने हाथों से खाना खिलाता है। तभी कंग अपने दोस्तों के साथ वहाँ आता है और उन्हें टेबल से उठकर कहीं और जाने के लिए कहता है ताकि वो लोग टेबल पर बैठ सके। गाय गुस्से में कंग से पूछता है कि क्या इस टेबल पर उसके पापा का नाम लिखा है। ऑटो चेक करता है तो देखता है कि सच में टेबल पर उसके पापा का ही नाम लिखा है। गाय उनको कहीं और जाकर बैठने के लिए कहता है और उन्हें मारने के लिए उठता है कि शाइलोम उसे रोक देता है क्योंकि उसे अपना पेपर पूरा करना है, इसलिए वो वहाँ से चला जाता है। स्कूल की छुट्टी के बाद भी गाय का गुस्सा शांत नहीं होता है। ऑटो का भी पूरा दिन चिंता में ही निकल जाता है। तभी अपने कार से जाते वक्त कंग उन पर एक जूता फेंक देता है। ऑटो को समझ नहीं आता है कि जब कंग 18 साल का नहीं है तो वो गाड़ी कैसे चला रहा है, पर उन्हें भी पता होता है कि कंग के पापा के कनेक्शन बहुत है, अगर वो चाहे तो एरोप्लेन भी चला सकता है। ऑटो को टेंशन होने लगती है कि क्या उन्हें स्कूल के खत्म होने तक ये सब सहना पड़ेगा, पर शाइलोम को लगता है कि अगर वो लोग उन्हें परेशान नहीं करेंगे तो वो लोग उनसे बोर हो जाएंगे और उन्हें अकेला छोड़ देंगे। उसके बाद वो अपने काम पर चला जाता है। थोड़ी देर के बाद कंग अपनी गाड़ी साफ कराने वहीं आता है। कंग को देखकर शाइलोम का मूड खराब हो जाता है। कंग शाइलोम को उससे ढंग से बात करने के लिए कहता है क्योंकि वो उसका कस्टमर है। कंग चाबी जमीन पर फेंक कर शाइलोम को गाड़ी धोने के लिए कहता है, नहीं तो धमकी देता है कि वो उसके मैनेजर से उसकी शिकायत कर देगा। शाइलोम को चाबी उठाता देख कंग उसके पास जाकर उसे एक बात याद रखने के लिए कहता है कि इस जगह पर दो तरह के लोग होते हैं, एक उसके जैसा कार ओनर और दूसरा शाइलोम जैसा कार धोने वाला। उसके बाद वो वहां से चला जाता है। गाड़ी धुल जाने के बाद कंग वापस आता है और शाइलोम से अपने क्रेडिट कार्ड के बारे में पूछता है जो उसने गाड़ी में रखी थी, जो इस वक्त नहीं है। कंग शाई पर उसका क्रेडिट कार्ड लेने का इल्जाम लगाता है। उनकी बातें सुनकर मैनेजर बाहर आता है। शाइलोम कहते रहता है कि उसने क्रेडिट कार्ड नहीं ली है, अगर वो लोग चाहे तो सीसीटीवी चेक कर सकते हैं। मैनेजर शाइलोम को साइड में ले जाकर उसकी तलाशी लेने लगता है। कंग स्माइल करता है क्योंकि कुछ देर पहले शाइलोम से बात करते वक्त चुपके से उसने अपना क्रेडिट कार्ड उसके पॉकेट में डाल दिया था, लेकिन मैनेजर को जब शाइलोम के पास क्रेडिट कार्ड नहीं मिलता है तो वो कंफ्यूज हो जाता है। शाइलोम कहता है कि शायद कंग अपने पॉकेट में क्रेडिट कार्ड रखकर भूल गया होगा। अपना पॉकेट चेक करने के बाद कंग को क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। उसे समझ नहीं आता कि क्रेडिट कार्ड उसके पास कैसे आया। कंग का कंफ्यूज चेहरा देखकर शाइलोम स्माइल करता है और मैनेजर के जाने के बाद उसके पास जाकर उसे एक बात याद रखने के लिए कहता है कि यहाँ पर दो तरह के लोग होते हैं, एक जो सच में स्मार्ट है और दूसरे जिन्हें लगता है कि वो स्मार्ट है। ये सुनकर कंग आग बबूला हो जाता है। रात को कंग घर आता है। दादी से पूछने पर उसे पता चलता है कि उसके पापा स्टडी रूम में मीटिंग में हैं। उसके बाद वो लोग डिनर करने बैठ जाते हैं। उस वक्त टीवी पर कंग के पापा का ही न्यूज़ चल रहा होता है। तभी कंग के पापा मीटिंग से ब्रेक लेकर डिनर करने आते हैं और उन्हें डाइनिंग टेबल पर ज्वाइन करते हैं और वो कंग से उसके स्कूल के बारे में पूछते हैं। कंग बताता है कि उसके दोस्त चाहते हैं कि वो स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट के चुनाव में खड़े हों, शायद इसलिए कि वो भी अपने पापा की तरह उनके नक्शे कदम पर चले। कंग की दादी कंग के इस फैसले से खुश होती है। वो अपने पड़ोसियों को गर्व से बता सकती है कि उनका बेटा एमपी है और उनका पोता स्कूल प्रेसिडेंट। पर कंग के पापा के ख्याल कुछ ऐसे नहीं होते हैं। उन्हें लगता है कि प्रेसिडेंट का काम इतना भी आसान नहीं है। हर समय मीटिंग्स करने होते हैं, हर तरह के लोगों से मिलना पड़ता है, इसलिए वो नहीं चाहते कि कंग इस उम्र में खुद को स्ट्रेस दे। इस वक्त उसके स्कूल में दोस्तों के साथ मस्ती करने का समय है। अपने पापा की बातें सुनकर कंग का चेहरा उतर जाता है। वो अकेले अपने गार्डन में बैठा होता है, तभी पीम वहाँ आती है। दरअसल उसके पापा कंग के पापा के साथ किसी बिजनेस के बारे में डिस्कस करने आए होते, इसलिए वो भी आ जाती है। पीम कहती है कि वो जब यहाँ आती है तो उसे यहाँ का गार्डन घूमना बहुत पसंद है। वो भी चाहती है कि उसका घर वैसा ही हो, पर कंग को अपने घर के बजाय पीम का थोंगलोर वाला घर ज़्यादा अच्छा लगता है, जिस पर पीम कहती है कि दोनों घरों के बीच तुलना नहीं की जा सकती। उसके घर में उसके पेट डॉग के दौड़ने की बिल्कुल भी जगह नहीं है। लोगों का कहना है कि अगर डॉग को एक्सरसाइज करने के लिए जगह नहीं मिलती है तो वो आपकी बात सुनना बंद कर देते हैं। इस पर कंग पीम को अपने पापा की कही हुई बात बताता है कि अगर वो डॉग को काबू में रखना चाहती है तो उसे बिना डरे डॉग को सिखाने के लिए सजा देनी पड़ेगी। बड़े होने पर उसे समझ आया कि कुछ डॉग को वो प्यार से ट्रेन कर सकते हैं, पर कुछ डॉग को उन्हें मार कर ही काबू में किया जा सकता है, नहीं तो वो उनकी बात नहीं सुनेंगे। पीम को पता नहीं ऐसा क्यों लगने लगता है कि कंग डॉग्स की नहीं बल्कि किसी और के बारे में बात कर रहा। अगले दिन स्कूल में ऑटो शाइलम को कॉल करके पुराने जिम में आने को बोलता है। फोन रखने से पहले वो जल्दी से शाइलम को बता देता है कि कंग उसे यहाँ पीटने के लिए बुला रहा। अपने दोस्त को मुसीबत में पाकर शाइलम भागकर जिम जाता है, जहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट पहले से ही मौजूद होते हैं और कंग और उसके दोस्त ऑटो को परेशान कर रहे होते हैं। उन लोगों ने पहले से ही गाय को रूम में बंद कर रखा होता है ताकि वो उनके रास्ते में ना आए। शाइलम गुस्से में कंग से कहता है कि अगर कंग को उसे दिक्कत है तो वो उसे अकेले में बात करना चाहिए, वो उसके दोस्तों को क्यों परेशान करा। कंग शाइलम के सामने शर्त रखता है कि वो उन्हें अकेला छोड़ देगा, पर उसके लिए उसे अपना शर्ट खोलकर उसके पैरों पर झुकना पड़ेगा। इतना कहकर वो शाइलम के शर्ट के बटन खोलने लगता है। ऑटो कंग से माफी की भीख मांगता है और शाइलम को इन सब से दूर रखने के लिए कहता है। वो कंग के सामने झुककर माफी मांगने के लिए तैयार होता है, पर शाइलम उसे रोक देता है। ये देखकर कंग हंसने लगता है और शाइलम के सामने डील रखता है कि वो उन्हें माफ कर देगा, पर इसके लिए शाइलम और ऑटो को किस करना होगा। सभी लोग वीडियो बनाने के लिए अपना फोन निकाल लेते हैं, पर ऑटो को किस करने के बजाय शाइलम गुस्से में सभी के सामने कंग को किस कर लेता है। ये देखकर वहाँ मौजूद सभी लोग चौंक जाते हैं और इस तरह एपिसोड वन यहीं पर खत्म होता है। अगर मेरी तरह आपको भी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और comment कीजिएगा। बहुत जल्द मिलेंगे इसके एपिसोड टू में। So till then bye bye.